नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand सरकार और जेएसएससी के खिलाफ छात्रों ने निकाली कैंडल रैली। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा लगातार परीक्षाओं को स्थगित करने, रद्द करने व नई बहाली नहीं निकाले जाने के विरोध में देवघर के छात्रों ने अंबेडकर पुस्तकालय मोड़ से टावर चौक तक कैंडल रैली निकाली। देवघर के अलावा अन्य जिलों में भी छात्रों के द्वारा कैंडल रैली निकाली गई है। रैली में शामिल होकर छात्रों ने आयोग व सरकार के खिलाफ अपना विरोध दर्ज किया। विद्यार्थियों ने अपने अपने हाथों में बैनर, पोस्टर और तख्तियां लिए हुए थे। टावर चौक पर पहुंचकर जेएसएससी के खिलाफ नारेबाजी करते हुए सरकार से आग्रह किया है कि जल्द से जल्द आयोग कार्यशैली में सुधार लाकर पारदर्शितापूर्वक सभी खाली पदों के विज्ञापन जारी करे। जारी विज्ञापन के आधार पर सभी परीक्षाएं समय पर पारदर्शितापूर्वक ली जाए। विद्यार्थियों ने बताया है कि Jharkhand में लाखों की संख्या रिक्त पद हैं, लेकिन सरकार की उदासीनता और आयोग की लापरवाही के कारण कोई भी नियुक्ति प्रक्रिया सही सलामत पूरी नहीं हो पा रही, जिससे हम सभी छात्र काफ़ी परेशान होकर सड़क पर उतरे हैं। विद्यार्थियों ने सरकार से आग्रह किया है कि जल्द से जल्द सभी खाली पदों को भरा जाए। इस आंदोलन में रितेश कुमार शामिल थे। बोकारो रोजगार मेला में आज 3433 रिक्त पदों पर बहाली। जिला कौशल कार्यालय बोकारो की ओर से 14 दिसंबर को चास सरकारी आईटीआई परिसर में रोजगार सह कौशल मेला का आयोजन किया जाएगा। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। 2 दर्जन से अधिक निजी क्षेत्र की कंपनियों के भाग लेने की संभावना है। वहीं इस मेले में 3433 रिक्त पदों पर चयनित अभ्यर्थियों को बहाल किया जाएगा। जिला कौशल पदाधिकारी प्रवीण कुमार ने कहा है कि मेले में अभ्यर्थियों के नियोजन के प्रतिनिधि के समक्ष अपने सभी शैक्षणिक एवं मूल प्रमाण पत्रों की एक छाया प्रति व बायोडाटा के साथ 2 पासपोर्ट साइज का फोटो के साथ साक्षात्कार के लिए उपस्थित होना होगा। बताते चले कि श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग Jharkhand सरकार के अंतर्गत Jharkhand कौशल विकास मिशन सोसाइटी रांची के आदेशानुसार चास सरकारी आईटीआई परिसर में रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है। जैक बोर्ड बदले पैटर्न पर परीक्षा लेने की तैयारी में। Jharkhand में अगले साल 6 फरवरी से शुरू होने वाली मैट्रिक इंटर परीक्षा बदले पैटर्न के साथ होगी। शिक्षा विभाग की मंजूरी मिलने के बाद शुक्रवार 15 दिसंबर को होने वाली जैक बोर्ड की बैठक में नए पैटर्न को मंजूरी दी जाएगी। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा में जो बदलाव करने जा रहा है उसमें अब OMR sheet पर परीक्षा नहीं दी जाएगी। छात्रों को अब उत्तर पुस्तिका में ही 40 अंकों के बजाय 30 अंकों के बहुविकल्पी वस्तुनिष्ठ प्रश्न पत्र दिए जाएंगे, जिसमें से उन्हें एक सही उत्तर लिखना होगा। इसके अलावा 50 अंकों के लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। अतिरिक्त अंक 20 अंक पूर्व की भांति निर्धारित रहेंगे। बता दें, जैक अध्यक्ष अनिल कुमार महतो ने बातचीत के दौरान कहा है कि शुक्रवार को बोर्ड बैठक में मंजूरी मिलने के बाद इसे सार्वजनिक किया जाएगा। बदले हुए पैटर्न से छात्रों को डरना नहीं चाहिए, बल्कि इससे उन्हें सहूलियत होगी और बोर्ड को भी OMR के इस्तेमाल पर होने वाली खर्च से छुटकारा मिलेगा।
11वीं और 12वीं के विद्यार्थियों के लिए होगी क्विज निबंध, जीत सकते हैं 1 लाख रुपए। Institute of hotel management Ranchi द्वारा Jharkhand राज्य के विभिन्न उच्च माध्यमिक स्कूलों की 11वीं और 12वीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए अखिल भारतीय विद्यालय स्तर प्रश्नोत्तरी क्विज एवं निबंध लेखन प्रतियोगिता आयोजन की जा रही है। इसका आयोजन National Council for Hotel Management Noida और पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार के संयुक्त तत्वाधान में किया जा रहा है। इसका विषय भारत पर्यटन, आतिथ्य, विरासत और संस्कृति रखा गया है। इसके अलावा निबंध लेखन प्रतियोगिता का विषय भारत में आतिथ्य प्रबंध के क्षेत्र में आतिथ्य शिक्षा और करियर निर्माण में NCHMCT के तहत IHM की भूमिका रखा गया है। गिरिडीह से 9 साइबर अपराधी गिरफ्तार। साइबर अपराधियों के खिलाफ गिरिडीह पुलिस की कार्रवाई लगातार जारी है। गिरिडीह पुलिस ने एक बार फिर से बड़ी कार्रवाई की है। गिरिडीह के SP Deepak Kumar Sharma के निर्देश पर जिले भर के भेलवा घाटी, बेगाबांध और गांडे थाना क्षेत्र के अलग अलग इलाकों में पुलिस ने छापेमारी कर 9 शातिर साइबर अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। इन गिरफ्तार साइबर अपराधियों के पास से पुलिस ने 55 मोबाइल फोन, 36 सिम कार्ड, 1 ATM card, 2 passbook, 3 iPad, 1 laptop, 3 power bank और 4 बाइक बरामद किए हैं। गिरफ्तार साइबर अपराधियों में भेलवाडीह थाना क्षेत्र के तिलकडीह का मनीष कुमार मंडल शामिल है। सरकार की चौथी वर्षगांठ पर प्रदेश भाजपा जारी करेगी आरोप पत्र। Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के कार्यकाल के 4 साल पूरे होने के मौके पर भाजपा आरोप पत्र जारी करेगी। आंकड़ों के साथ पार्टी ने राज्य सरकार की विफलताओं को उजागर करने का फैसला लिया है। हेमंत सरकार के 4 वर्ष 29 दिसंबर को पूरे होंगे। भाजपा की तरफ से प्रेस विज्ञप्ति जारी कर बताया गया है कि इस वर्ष पार्टी जनता की अदालत में हेमंत सरकार के 4 वर्षों की नाकामियों, लूट, झूठ, भ्रष्टाचार को सटीक आंकड़ों के साथ लेकर आएगी। पार्टी प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने आरोप पत्र तैयार करने के लिए 5 सदस्यीय समिति का गठन किया है। इसके संयोजक पार्टी के वरीय नेता व पूर्व IPS अधिकारी डॉक्टर अरुण उरांव बनाए गए हैं। सत्ता पक्ष आज निकालेगा हर परिस्थिति से निपटने का तोड़। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गुरुवार शाम को अपने आवासीय कार्यालय में सत्तारूढ़ गठबंधन के विधायकों की अहम बैठक बुलाई है। इस दौरान राज्य की मौजूदा राजनीतिक गतिविधियों पर चर्चा होगी। विधानसभा के शीतकालीन सत्र और ईडी की कार्रवाई जैसे तमाम मुद्दों पर विमर्श होगा। सूत्रों के अनुसार हर हालात का मुकाबला करने और शीतकालीन सत्र में विपक्ष के हर सवाल का जवाब देने की रणनीति बनेगी। मुख्यमंत्री हेमंत को ईडी की ओर से 6 बार पूछताछ के लिए समन भेजा जा चुका है। सीएम की ओर से ईडी को पत्र लिख कर समन का आधार पूछा गया। दूसरी ओर अब आगे ईडी का क्या रुख होगा, इन सारे पहलुओं पर भी सत्तारूढ़ गठबंधन के नेता विधायक विचार विमर्श करेंगे। वहीं सत्तारूढ़ गठबंधन के विधायकों की अहम बैठक में Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस, राजद समेत सरकार को समर्थन दे रहे अन्य विधायक शामिल होंगे।
उल्लेखनीय है कि हाल ही में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने निर्वाचन आयोग के उस मंतव्य का अध्ययन करने की बात कही है जिसे आयोग ने सीएम सोरेन की सदस्यता के संबंध में सुनवाई के लिए दिया था। पारा शिक्षकों के मानदेय में 10% तक की बढ़ोतरी इसी माह। सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा के एक प्रतिनिधिमंडल ने Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद में प्रशासनिक पदाधिकारी से बुधवार को मुलाकात की। मोर्चा ने आकलन पास पारा शिक्षकों को 10% मानदेय वृद्धि के लिए सभी जिलों को अविलंब पत्र भेजने की अपील की। दिसंबर के मानदेय के साथ 10% बढ़ोतरी भी एरियर के साथ भुगतान करने की मांग की है। प्रशासनिक पदाधिकारी ने आश्वासन दिया है कि 1-2 दिन के अंदर सभी जिलों को इसकी सूचना भेज दी जाएगी। बताया गया है कि नगर निगम छावनी परिषद में कार्यरत सहायक अध्यापकों के 4% वृद्धि की फाइल प्राथमिक शिक्षा निदेशालय में है। यह प्रस्ताव कैबिनेट में जाएगा और उसके बाद भुगतान होगा। वहीं रामगढ़ जिले का रुका हुआ नवंबर माह का मानदेय का भी जल्द भुगतान होगा। वेतनमान पर चर्चा हुई, इस पर उन्होंने कहा है कि यह पॉलिसी मैटर है, निर्णय सरकार को लेना है। इस पर मोर्चा ने बताया है कि समन्वय समिति के तहत आंदोलन होगा। बता दें 19 दिसंबर को विधानसभा घेराव और 28 से घेरा डालो डेरा डालो कार्यक्रम पारा शिक्षक करेंगे। संसद की घटना पर Jharkhand कांग्रेस ने गृह मंत्री से मांगा इस्तीफा। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष ने संसद के शीतकालीन सत्र के दौरान हुई घटना को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की गारंटी का उल्लंघन बताया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के इस्तीफे और बीजेपी सांसद प्रताप सिम्हा की गिरफ्तारी की मांग करते हुए Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर कहा है कि आज संसद में जो घटना हुई वह बेहद गंभीर है। ऐसे गंभीर मामले पर गृह मंत्री अमित शाह का बयान देने से इनकार करना यह बताता है कि भारतीय जनता पार्टी और उनके नेताओं का राष्ट्रवाद सिर्फ ढोंग है। आज इस बात पर प्रश्न चिन्ह भी लग गया है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार देश की सुरक्षा को लेकर कितनी गंभीर है। धीरज साहू के रांची आवास पर 8वें दिन भी रेड जारी। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज साहू के रांची स्थित आवास पर 8वें दिन भी इनकम टैक्स की छापेमारी जारी है। इनकम टैक्स के अधिकारी धीरज साहू के रेडियम रोड स्थित आलीशान मकान का चप्पा चप्पा छान रहे हैं। इनकम टैक्स के अधिकारियों का यह अनुमान है कि अभी भी धीरज साहू के आलीशान मकान में बहुत कुछ छिपा हुआ है, जिसे ढूंढना बाकी है। राज्य के अनुबंध कर्मी बढ़ाएंगे सरकार की चिंता, आंदोलन तेज। Jharkhand में एक तरफ चुनाव की तारीख पास आ रही है तो दूसरी तरफ अलग अलग संगठनों का आंदोलन तेज होता जा रहा है। जैसे जैसे चुनावी वर्ष 2024 नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे राज्य में अलग अलग विभागों से संबंधित अनुबंध कर्मियों का आंदोलन मानो वर्ष 2019 के फ्लैशबैक में जा रहा है। वर्ष 2019 में विधानसभा चुनाव से पहले राज्य में पारा शिक्षकों, आंगनबाड़ी सेविका सहायिका, चौकीदार, दफ्तादार, कृषक मित्रों सहित कई अलग अलग विभागों के कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर सड़क पर थे।
तब बतौर नेता प्रतिपक्ष हेमंत सोरेन ने सत्ता में आने पर अनुबंध शब्द को ही समाप्त करने सहित कई वादे किए थे। वहीं अब जब हेमंत सोरेन सरकार के 4 साल पूरा होने वाला है, एक बार फिर अपनी मांगों को लेकर अलग अलग विभाग के अनुबंध कर्मी आंदोलन पर हैं। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र में दोबारा डोमिसाइल बिल लाने की तैयारी। हेमंत सरकार 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति बनाने के प्रयास में जुटी है। इसे लेकर Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र में डोमिसाइल बिल सदन में लाने की तैयारी की गई है। Jharkhand में डोमिसाइल का जीन एक बार फिर बाहर निकलने वाला है। हेमंत सरकार नए सिरे से Jharkhand विधानसभा के पटल पर स्थानीयता संबंधी बिल लाने की तैयारी कर रही है। 15 दिसंबर से शुरू हो रहे Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान सरकार द्वारा 1932 खतियान आधारित डोमिसाइल बिल सदन में लाए जाने की तैयारी की गई है। बता दें, इन सब बीच 15 दिसंबर को सरकार ने कैबिनेट की बैठक भी बुलाई है। संभावना यह है कि सदन के पटल पर डोमिसाइल बिल लाने से पहले इस बिल को कैबिनेट के पास कराया जाएगा। कृषि मंत्री ने 1329 किसानों के बीच गेहूं बीज का वितरण किया। दुमका के जरमुंडी प्रखंड मुख्यालय में बुधवार को आत्मा दुमका के तत्वावधान में कृषक गोष्ठी सह बीज वितरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के मंत्री बादल पत्रलेख ने कृषकों को संबोधित करते हुए कहा है कि राज्य सरकार एवं कृषि विभाग के सकारात्मक पहल पर इस वर्ष राज्य के सभी जिलों में किसानों के बीच गेहूं बीज समय से पूर्व ही उपलब्ध करा दिया गया है। कृषकों को आत्मा की ओर से 80% अनुदान पर गेहूं यंत्र का वितरण किया जा रहा है। इन कृषि यंत्रों के माध्यम से कृषक उन्नत तरीके से कृषि का कार्य करेंगे व बेहतर उपज प्राप्त कर सकेंगे। सीएम हेमंत ने कहा, जरूरी नहीं जो सेमीफाइनल जीता वह फाइनल जीतेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 3 राज्यों में भाजपा की जीत और आने वाले लोकसभा चुनाव के संबंध में कहा है कि यह जरूरी नहीं है कि उन्होंने सेमीफाइनल में जीत दर्ज किया हो तो वे फाइनल को भी जीत लेंगे। दुमका एयरपोर्ट से जामताड़ा के नाला प्रखंड में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल होने के लिए रवाना होने के पूर्व मुख्यमंत्री ने उक्त बातें कही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से जब आगामी लोकसभा चुनाव की रणनीति के बारे में पूछा गया तो उन्होंने यह कहते हुए इनकार कर दिया है कि अगर रणनीति का खुलासा ही कर दिया तो हमारा आगे का काम ही खत्म हो जाएगा, अभी बहुत कुछ सामने आना बाकी है। साथ ही उन्होंने कहा है कि हाल ही में संपन्न हुए 3 राज्यों के चुनाव में जिन्होंने जीत दर्ज की, जरूरी नहीं कि आगे लोकसभा में भी वह सफलता उन्हें मिलेगी। Jharkhand के खेल निदेशक ने 18 डीएसओ के वेतन पर लगाई रोक। Jharkhand में खेल से संबंधित जानकारी से संबंधित रिपोर्ट समय पर नहीं सौंपे जाने को लेकर खेल निदेशक ने 20 खेल पदाधिकारियों में से 18 के वेतन पर रोक लगा दी है। यह पहला मौका है जब एक साथ 18 डीएसओ के वेतन रोक दिए गए हैं। दरअसल खेल निदेशक सुशांत गौरव ने 9 दिसंबर को राज्य के सभी डीएसओ को पत्र लिखकर उनसे राज्य में खेल से संबंधित 10 बिंदुओं पर जानकारी मांगी थी। साथ ही इन बिंदुओं पर चर्चा के लिए सोमवार 11 दिसंबर को सुबह 11 बजे से ऑनलाइन समीक्षा बैठक भी बुलाई गई थी।
समीक्षा बैठक में 20 में से 18 डीएफओ बगैर तैयारी के शामिल हुए थे। धान बिक्री के लिए करना होगा इंतजार। इस साल मानसून जरा धीमा रहा, जिससे बोकारो जिले में धान उत्पादन प्रभावित भी हुआ। किसानों को राहत देने के लिए सरकार की ओर से मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना जैसी शुरुआत की गई। विपरीत परिस्थितियों में भी किसानों ने जैसे तैसे खेती की। वर्तमान दौर में फसल कटाई व धान को खेत से खलिहान तक पहुंचाने का काम चल रहा है। अब किसान जल्द से जल्द धान को बेचकर मुनाफा कमाने की चाहत में है, लेकिन इस दिशा में बोकारो जिले में कोई प्रशासनिक पहल होती दिख नहीं रही है। हालांकि 6 दिसंबर को ही कैबिनेट की बैठक में धान खरीद संबंधी सरकार ने फैसला लिया था। एलपीजी गैस उपभोक्ताओं के लिए बड़ी खबर, ई-केवाईसी कराना जरूरी। गुमला जिले के एलपीजी गैस के उपभोक्ताओं को अगर सब्सिडी लेनी है तो उन्हें 31 दिसंबर तक ई-केवाईसी कराना होगा। ई-केवाईसी नहीं कराने वाले उपभोक्ताओं की सब्सिडी स्वतः बंद हो जाएगी। वहीं ई-केवाईसी कराने को लेकर गैस कंपनियों ने आदेश जारी कर दिया है। एजेंसियों की ओर से ई-केवाईसी कराने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। जिले के लगभग 2.75 लाख एलपीजी गैस उपभोक्ता हैं, जिनमें 1.25 लाख उज्ज्वला योजना के उपभोक्ता हैं। इन सभी को अपना ई-केवाईसी कराना है। इसके लिए उपभोक्ताओं को अपने अपने संबंधित गैस सिलेंडर आपूर्ति करने वाले एजेंसी के पास जाकर ई-केवाईसी कराना होगा। धन्यवाद।